असलाम अलेकुम एब्रिवान कैसे है आप सब आई होप आप सब ठीक होंगे और आप लोगों को मेरा और एक वीडियो में स्वागत है और अभी हम करेंगे ब्रेकफस्ट मम्मी के घर में का एक एक सब खगय को तो एके सब्सा उ समय म्मट को ए्अ को न अब मैं हम झार फ्द सको ऋब्लियों ग अ Kollegin का le gue ओई को य। अचσα अच्छा एडिनें हूवक मैं ? और हूवक इतना दूलता प्सकीब और यह खीरे जो बहुत च्छोटे है आने लगे हैं बहुत सारे आ रहे थे यह देखो मचलिये को खाना दे दिया और यह अब सारे की सारे कूद परेंगे देखो कि इतना अच्छा लगता है जैसे पानी ऐसे उबल रहा है इतना अच्छा लग रहा है सब के सब खाना खाने के लिए आगे फिर हम चलेगे ममी के घर से डायरेक्ट मेरे हजबन के एक दोस्त के घर क्यूंकि उसके ममी पापा हज में जाने वाला है तो हम जाने से पहले उन लोगों को ऐसे ही देखने मिलने चले गए तो यह समान दिखा रहा था आंटी जो जो समान वहां पे लेके जाएगा शब कुछ और यह हम तीनों बैखे फिर यह वहां पे जाके कुछ खाय लिया पहली बार गई वह आंटी तो मतलब एक साल से कह रहा था कब आओगे हमारी घर कब आओगे तो फाइनली आगई मिलने तो तो यह है तो कान तुमा के तुलिम रवा इसा और वो रही उनका दोस्त हमें खाना परूस रहा था फिर हम वहां से निकल गए और नेक्स्ट डे मैं यह बैनर बना रही थी वर्ड एंवारमेंट दे है वह सेलिब्रेट करना था हमारे घर में आंगनवाडी का सेंटर है क्योंकि मेरी मादर इन लो उसी का वर्कर है हमारे घर में ही है वो सेंटर तो स्टूडेंट आ गया और उन लोगों को लेके बच्छों के हाथों से भी प्लांट लगाएंगे और यह पहले ममी लगा रहा था और यह आम चतन बनाएं अब हम इसमें नमक और मुची मिक्स करके अब ठाएंगे बहुत ही पीखा और खटा था तो भी बहुत मजा रहा था इसे गर्मी में अच्छो लगता है अगर आप लोगों को यह वीडियो अच्छे लगे तो लाइक शेर और सब्सक्राब ज़रूर करना और बेल आइकन भी अब आपके अगले नोटिकेशन ताइम पर मिंजाय बाइ